यदि हम समाज के मौजूदा वास्तविक ढांचे को समझना चाहें, समाज के वास्तविक प्रारूप को समझना चाहें, तो हमें खुद के आकलन के साथ-साथ आसपास के लोगों को समझना होगा, आसपास में होते हुए बदलावों को समझना होगा, आसपास में होती हुई गतिविधियों को समझना होगा, क्रियाकलापों को समझना होगा और उन्हें खंगालना होगा। जब हम इस प्रकार से मंथन करेंगे, चिंतन करेंगे, विचार करेंगे, तब हम पाएँगे कि अधिकांश बार ऐसा ही हो रहा है कि अधिकांश बार हम और हमारे साथ अन्य लोग भी अधिकांश संख्या में नकारात्मकता में ही संलिप्त है। अब यह सवाल बहुत बड़ा है कि आखिर ऐसा है क्यों? आखिर नकारात्मकता में ही क्यों संलिप्त हैं अधिकांश लोग, जिसमें हम भी शामिल हो सकते हैं? उसका यही सबसे बड़ा उत्तर है कि हम जैसे लोगों से मिलते हैं, जैसी संगति करते हैं, जैसे विचार रखते हैं, जैसे स्वप्न देखते हैं, जैसी अभिलाषाएँ पालते हैं, जैसे क्रियाकलाप करते हैं, जैसे चित्रों को देखते हैं, जैसे चलचित्रों को देखते हैं, या फिर जैसी खबरें हम देखते हैं, चाहे वे अखबारों के माध्यम से या फिर टीवी चैनल्स के माध्यम से, या फिर जैसे विचार, जैसे संस्कार हमारे अंदर भरे गए हैं, या फिर हम विचारशील नहीं हैं और हम समझ नहीं पा रहे हैं और हमें इस बात का बोध ही नहीं है कि हम नकारात्मकता की ओर बढ़ रहे हैं, नकारात्मकता से ओतप्रोत गतिविधियों में हम संलिप्त हैं। यही सबसे बड़ी समस्या है, यही सबसे बड़ी जटिलता है। और अभी मैंने आपसे ये बात कहा कि चित्र और चलचित्र के साथ-साथ अनेकों ऐसे माध्यम हैं जो हमारे मस्तिष्क में इनपुट के रूप में कार्य करते हैं, और जब वे हमारे मस्तिष्क में इनपुट के रूप में पहुँचते हैं, उसके बाद मस्तिष्क उनका इंटीग्रेटेड रूप परिणामों के रूप में देता है। हमारा मस्तिष्क तो एक कंप्यूटर जैसा है, हम जैसे इनपुट देंगे हमें आउटपुट भी, परिणाम भी उसी के इंटीग्रेटेड फॉर्म में मिलेगा। अब ये हम पर निर्भर करता है कि हम कैसे परिणाम चाहते हैं, जैसे परिणाम चाहें वैसे इनपुट दे दे। अब सवाल यही है कि वे इनपुट आखिर दिए कैसे जाएं? जब चारों तरफ नकारात्मकताएं हैं, चारों तरफ ऐसी बातें हैं जो हमारे लिए नुकसानदायक हैं, तो हम कैसे कैसे बचें? इसके लिए तो मैं इस बात को समझता हूं और चर्चा करता हूं कि हमें उस लायक बनना होगा कि हम सही और गलत की परख कर सकें, ये समझ सकें कि क्या सही और क्या गलत। जब हमारे अंदर यह ज्ञान, यह बोध, यह सोच पैदा हो जाएगी, हम स्वयं ही चुन चुन कर अच्छी चीज़ें ले लेंगे। इसके लिए ही तो अच्छे ग्रंथों का, वेद, शास्त्र, पुराण ग्रंथ, विद्वत जन, गुरुजन से जब आशीर्वाद स्वरूप ज्ञान प्राप्त होगा, वही यह विच्छेदित करके बता पाएगा कि क्या सही और क्या गलत।